मैं ने इन पड़के अभी आई गE ना किंवा चाय पीने से इंसान काला होता है so आज की वीडियो में आपको बताने वाली प Sixtya Saks में चाय पीने से इंसान कांतो काला होता है या नहीं so इसके पहले अगर आप लाइक कर देचे शेर कर देचे और सब्सक्राइब नहीं किया है तो वह भी कर देचे हमाई सेल्फ माई लुलवानी और आज के वीडियो में हम जानने वार ले है क्या चाय पीने से सच में काली होते हैं क्या Teresa. so rd1 वट्रकीम अनilवानी से पहले मैं आपको चाय के फायादे बता dłी हम अपके पीनी चाहिए जाधा नहीं पीनी चाहिए ल्य म जानडा नहीं पीनी चाहिए अाछले ट्रृस के बता थे कोख्यार तो शा पहले कर सकते हो एक 250 शाले हैं प्लासम चाय को दूद के साथ लेते हैं तो हमारे शरीर को कही ना कहीं है तो चाए पीने में ज़्याजा यह नहीं है कि चाय नहीं पीनी चाहिए या क्या चाय पीनी चाहिए but लिमिटेड माद्रा में क्योंकि उसमें अंटियों से बचाता है हमारे थोड़े खाचर पेट को भी ठीक रगता है और बोल सकते हैं हमें एजिंग की प्रॉब्लम से बचाता है कैंसर की प्रॉब्लम से बचाता है चाय पीना चाहिए मेरी सला यह है बर ज्यादा नहीं अब बात आती है कि चाय पीने से काले पर जाओगे बाकी तो मैंने आपको बता ही डिया कि दादी है अगर बोल चाय में रहता है बहुत ज्यादा क्याफीन तो बहुत ज्यादा उसका इंटेक्स करना भी सब्सक्राइब बच्छों का विकास भी रोक देता है और उससे बहुत सारी प्रोब्म्स होते हैं तो इसलिए दार्दिया मनमिया बोलती है कि चाहे जादा मत दे हो और तुम काले पर चाहे लो दिन में एक बार दो बार सफिशेंट है तो उसे ज्यादा टाइम नहीं लेनिया आपको चाहे सो चाहे एंज्वाए करो बाकी अपने मन में यह महमत पालो करके चाहे पिने से इंसान काला है ठीक है चलो आज के लिए बस इतना ही सो मेरी चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब बिलकुल नहीं भूलना है अगर आपको और कोई कॉशन से कुछ जानना है आज के लिए बाए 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 वाए नाइस देए